तो दोस्तों भारत में डीजल और पेट्रोल का खेल खत्म होने वाला है और इस बात की ज़िम्मेदारी tata ने ले ली है। और मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अब tata कंपनी देश के सबसे बड़े प्रोजेक्ट पर काम करने जा रही है। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, यहाँ पर भारत का पहला पाइपलाइन नेटवर्क बिछाया जा रहा है। इस पाइपलाइन नेटवर्क के थ्रू हाइड्रोजन और दूसरी नेचुरल गैसेस को सप्लाई किया जाएगा। दोस्तों, tata कंपनी ये जो पाइपलाइन नेटवर्क को बिछा रही है, ये ओवरऑल इंडिया को कनेक्ट करने वाला है। तो दोस्तों, ये इतना बड़ा mega project है कि इसमें करोड़ों रुपए खर्च होने वाले और इस प्रोजेक्ट को बनाने की ज़िम्मेदारी tata स्टील और वेल्सपिन कंपनी की है। पर एक बार जब यह प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा, तब जो हमारे डीजल और पेट्रोल की कंजम्पशन है वो काफ़ी हद तक गिरने वाली है। कि जैसा कि मैंने आपको बताया, इस पाइपलाइन नेटवर्क के थ्रू हाइड्रोजन और बहुत सी दूसरी नेचुरल गैसेस को ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हाइड्रोजन एक fuel ऑफ़ द फ्यूचर है। भारत की बहुत सी बड़ी बड़ी कंपनी आज करोड़ों रुपए खर्च कर रही है hydrogen fuel को बनाने के लिए भारत में। hydrogen fuel को प्रोड्यूस करना इतना ज़्यादा महँगा नहीं है, लेकिन उसका जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा महँगा पड़ रहा था। लेकिन अब tata कंपनी के इस पाइपलाइन नेटवर्क के थ्रू वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी काफ़ी आसानी से। इस प्रोजेक्ट में जो स्टील का इस्तेमाल किया जा रहा है वो tata स्टील का ही है। और ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि tata स्टील की क्वालिटी तो हम सभी जानते हैं। tata स्टील की जो डिमांड है वो बहुत से बड़े बड़े देशों में काफ़ी ज़्यादा है। इसकी जो क्वालिटी वो सबसे बेस्ट है। tata कंपनी ये जो पाइपलाइन नेटवर्क को बना रही है, अभी फ़िलहाल ये पूरे भारत को ही कनेक्ट करेगा। लेकिन फिर आने वाले टाइम पे शायद इसे दूसरी कंट्रियों के साथ भी कनेक्ट किया जाए ताकि हम हाइड्रोजन का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो काफ़ी आसानी से कर पाए। तो दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि अरब कंट्रीज़ ने पेट्रोल और डीजल को बेच बेच कर कितने ज़्यादा पैसे कमा लिए। लेकिन अब आने वाले टाइम में पेट्रोल और डीजल की डिमांड जो है वो कम हो जाएगी और उसकी जगह पर hydrogen fuel का इस्तेमाल किया जाएगा। जो कंट्री ग्रीन हाइड्रोजन को सबसे सस्ते दाम में प्रोड्यूस करेगी, वो एक हाइड्रोजन हब बन जाएगी। इसी रीजन की वजह से भारत का ऐसा टारगेट है कि वो वन के ऑफ़ हाइड्रोजन को वन डॉलर से भी कम में प्रोड्यूस करे। ग्रीन हाइड्रोजन को सबसे सस्ते दाम में प्रोड्यूस करने के लिए आज काफ़ी सारी रिसर्च की जा रही है भारत में। लेकिन ग्रीन हाइड्रोजन को सबसे सस्ते दाम में प्रोड्यूस करने से उसका कॉस्ट कम नहीं होगा। प्रोडक्शन के साथ साथ जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए tata कंपनी ने फैसला लिया कि वो पाइपलाइन नेटवर्क को बिछाएँगे और ये काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। इस पर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मैं इस चैनल पर भारत की सी अपडेट लाते रहता हूँ। जय हिंद।